दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक ऐसा वीडियो लेकर आई हूँ जिसका फल, जिसके छिलके, सारी चीजें बहुत उपयोगी हैं। यह है नारियल, और नारियल तो हम सभी खाते हैं दोस्तों, और नारियल के छिलके को ज्यादातर हम लोग फेंक देते हैं। आज इस वीडियो में आपको नारियल के छिलके का भी उपयोग बताऊंगी, नारियल के गिरी का भी उपयोग बताऊंगी, नारियल खाने के कई तरीके बताऊंगी, ताकि आपको यदि हड्डियों में दर्द होता है, ज्वाइंट पेन होता है, तो उससे आपको राहत मिल सके। तो नारियल खाने के बाद हम जो छिलके को फेंकते हैं, उस इस वीडियो को देखने के बाद शायद आप छिलके को नहीं फेंकेंगे, बहुत ज्यादा ये छिलके उपयोगी होते हैं। आ, जो नारियल होता है दोस्तों, ज्यादातर हम सभी को बहुत पसंद होता है और पोषक तत्वों का भंडार है नारियल। भरपूर मात्रा में इसमें कैल्शियम, मैग्नीशियम, कॉपर, विटामिन होते हैं, जो कि हमारे दिल और दिमाग दोनों के लिए बहुत फायदेमंद है। ओवरऑल हमारे हेल्थ के लिए नारियल बहुत फायदेमंद है। छिलके का क्या करना है दोस्तों, जब भी नारियल का इस्तेमाल करें, छिलकों को ले लें आप, और ये जो नारियल के छिलके हैं इसे किसी भी भारी बर्तन में रखकर आप इसे थोड़ा सा जला लें। आप इसे जलाने के लिए गैस के चूल्हे के ऊपर रखकर जला सकते हैं, या फिर आप माचिस की तिली के द्वारा भी इसे जला सकते हैं। ये देखिए, मैंने एक पुरानी लोहे की कढ़ाई ले ली है, इसमें छिलकों को डाल दिया है। छिलकों को जलाकर आपको नारियल के छिलके की भस्म तैयार करना है। इस भस्म का इस्तेमाल कई तरीके से करते हैं, सेहत के लिए भी किया जाता है और ब्यूटी के लिए भी किया जाता है। तो मैंने यहाँ पर इस कढ़ाई को थोड़ा भारी बर्तन लिया है मैंने, ताकि बर्तन जलने ना पाए, और बस इस तरह से जलाना है। या फिर इस कढ़ाई को आप गैस के ऊपर रखें, परंतु गैस के ऊपर रखने में कम से कम 10 से 12 मिनट लग जाता है। माचिस से जलाएंगे तो फटाफट छिलके सूखे होते हैं, फटफट जल जाते हैं। बस इस तरह से आप सारे छिलकों को जला लें। आप देखेंगे थोड़ी देर में ये छिलके जलकर बिल्कुल काले पड़ जाएंगे। तो अब मैं इस कढ़ाई को थोड़ा टेरिस के ऊपर ले जाती हूँ, क्या है खुली जगह पर, क्योंकि धुआं हो रहा है घर के अंदर, तो इस बात का ध्यान रखें, थोड़ा घर के आंगन में ये काम कर ले। और छिलकों को जलाकर जो काली राख निकलेगी, जो भस्म निकलेगी दोस्तों, उसका इस्तेमाल आप बवासीर के इलाज के लिए कर सकते हैं। जो पाइल्स की तकलीफ है दोस्तों, यदि नारियल के छिलके की भस्म चुटकी भर लेते हैं या वन फोर्थ टीस्पून लेते हैं, दही में डालकर, मठे में डालकर या छाछ में डालकर, बवासीर पाइल्स की शिकायत बिल्कुल ही गायब हो जाएगी। चार पांच दिन लेकर देखें, सुबह लें, खाली पेट लें। इसके अलावा जो नारियल के छिलके की जो भस्म होती है ना दोस्तों, इसका इस्तेमाल आप लोग एक नेचुरल हेयर डाई की तरह भी कर सकते हैं। नेचुरल हेयर डाई की तरह भी आप कर सकते हैं। ये देखें तो सारी जब भस्म जल गई है दोस्तों, आप देख, मैंने इस तरह से इसे हाथों से, चम्मच की सहायता से इसे फोड़ लिया है। अभी भी कहीं कहीं चिंगारी है इसकी, तो मैं इस तरह से क्रश करती जा रही हूं इसकी भस्म को।
और आप हेयर डाई के रूप में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका पाउडर ले लें आधा चम्मच दोस्तों, नारियल तेल में मिलाकर यदि आप लगाते हैं तो आपके सफेद बालों की समस्या दूर होगी, आपके बाल काले होंगे और बाजार वाले केमिकल के डाई से तो ये बहुत ज्यादा फायदेमंद है। तो इस तरह से ही आपको सारे छिलकों को जला लेना है, जैसा कि मैं हमेशा करती हूँ। ये देखिए, और इसकी भस्म बनाकर मैं तैयार रखती हूँ। जब सारी भस्म जल जाती है ना दोस्तों, तैयार हो जाती है, उसके बाद आप इसका इस्तेमाल छान कर ही करें, क्योंकि नारियल की देख रहे हैं आप कहीं कहीं रेशे दिख रहे हैं, तो ये रेशे यदि आप दही के साथ लेते हैं तो मुंह में आएंगे और आपको परेशानी होगी। तो आपको क्या करना है, छानने के बाद ही इस्तेमाल करना है। हेयर डाई में भी इस्तेमाल कर रहे हैं तो आधा चम्मच पाउडर में आप एक चम्मच नारियल का तेल डालें। आप नारियल तेल की जगह एलोवेरा जेल के साथ भी इस भस्म को मिलाकर नेचुरल हेयर डाई तैयार कर सकते हैं, सफेद बालों की समस्या दूर कर सकते हैं। इसके अलावा दही में डालकर खा सकते हैं, बस इतना ही खाना है। वन फोर्थ टी स्पून सुबह लेना है, खाली पेट लेना है, दही के साथ, मठे के साथ, जैसा आपको पसंद हो। आपको बवासीर की तकलीफ से तुरंत ही आराम मिलेगा। और ये तो हो गया छिलके का प्रयोग दोस्तों। अब मैं आपको बताऊंगी नारियल की गिरी के क्या-क्या प्रयोग हैं। आप गीला नारियल खा सकते हैं, आप एक छोटा टुकड़ा सूखा नारियल खाएंगे ना, पुराने से पुराना घुटनों का दर्द, कमर का दर्द, हड्डियों का दर्द बिल्कुल ही समाप्त हो जाएगा। ये इतना ज्यादा फायदेमंद है दोस्तों। आप चाहें तो सूखा नारियल के साथ मिश्री खा सकते हैं या थोड़ा सा सूखा नारियल का टुकड़ा ले लें, आप इसे थोड़ा पानी में भिगा दें या दूध में उबाल कर भी ले सकते हैं। जो तरीका आपको अच्छा लगे वैसा ले सकते हैं। क्या होता है दोस्तों, सूखा नारियल तो हम दस दिन भी रखेंगे, एक महीना भी आप रखेंगे सूखे नारियल को तो सूखा नारियल खराब नहीं होता। आपको केवल एक छोटा टुकड़ा रोज खाना है, पूरा नारियल नहीं खाना। गीला नारियल अगर आप बाजार से लेकर आते हैं ना तो वो दो दिन में खराब हो जाएगा, इसलिए यहाँ पर मैंने सूखे नारियल पर जोर दिया है, क्योंकि ग-, रोज गीला नारियल हम लोग बाजार से नहीं खरीद सकते। सूखा नारियल एक बार आ गया तो महीना भर चल जाएगा, पंद्रह दिन चल जाएगा। ये देखिए, जो मैंने स्लाइस काटी, दो से तीन स्लाइस आपको खाना है। भरपूर मात्रा में आयरन होता है, खून की कमी को दूर करता है। जो लोग एनीमिक हैं उन्हें भी नारियल का सेवन डेली करना चाहिए, एक छोटा टुकड़ा, जब टाइम है तब खाएं। सूखा नारियल हमारे दिमाग के लिए बहुत फायदेमंद है, हमारे याददाश्त को तेज करता है, हमारी मेमोरी को शार्प करता है। आप कह सकते हैं एक अमृत के जैसा है। रोज खाने से दोस्तों हमारी याददाश्त अच्छी होती है, अल्जाइमर से निजात मिलती है। जिन्हें भूलने की बीमारी है उनके लिए तो ये इतना फायदेमंद है ये श्रीफल, मैं क्या बताऊं आपको दोस्तों। इसके अलावा ये नारियल हम खाते हैं तो इसका प्रभाव हमारे स्किन पर पड़ता है, हमारे बालों पर पड़ता है, हमारे चेहरे पर, हमारे स्किन पर निखार आता है, हमारे चेहरे पर फोड़े फुंसी का होना बंद होता है। बस ये जो मैंने ब्लैक कलर की प्लेट पर रखा है ना, तीन पतली पतली स्लाइस, इससे ज्यादा नहीं खाना, केवल दो या तीन पतली स्लाइस नारियल की रोज खाना है। पानी में भिगाकर भी खा सकते हैं, दूध में उबाल कर भी।
और नारियल खाने से त्वचा के साथ साथ बालों पर भी प्रभाव पड़ता है, हेयर फॉल रुकता है। चेहरे की बात करें दोस्तों तो हमारे चेहरे पर लंबे समय तक झुर्रियां नहीं आती हैं। हमारी स्किन को हाइड्रेट करता है, हमारे स्किन पर मॉइस्चर बना रहता है। जो दिल के रोगी हैं उनके लिए भी नारियल का सेवन बहुत फायदेमंद है। कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, हार्ट पेशेंट के लिए बहुत फायदेमंद है। ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है सूखे नारियल का सेवन। जो लोग वजन कम करना चाहते हैं एक छोटा टुकड़ा नारियल का जरूर खाएं दोस्तों। भरपूर मात्रा में फाइबर होता है। इसे खाने से लंबे समय तक हमारा पेट भरा रहता है, हमें भूख नहीं लगती है और वजन को कम करने में आसानी होती है। साथ ही साथ नारियल में गुड कोलेस्ट्रॉल होता है तो ये वजन नहीं बढ़ने देता है, कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी से भी हमें बचाता है और हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाता है दोस्तों। एंटीबायोटिक होता है, एक सुपर फूड है। सर्दी, खांसी, बदन दर्द, बुखार, जोड़ों के दर्द से हमें आराम दिलाता, हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। जो डायबिटिक पेशेंट है उन्हें भी एक छोटा सा सूखा नारियल का टुकड़ा जरूर खाना चाहिए। जिन्हें ब्लड प्रेशर है वे भी खाएं और बाकी लोग सिर्फ डायबिटिक वाले जो पेशेंट है वे मिश्री के साथ ना खाएं, केवल ऐसे ही नारियल खाएं। बाकी लोग थोड़ा सा मिश्री के साथ खा सकते हैं, गुड़ के साथ खा सकते हैं, आप दूध में थोड़ा सा बारीक बारीक काट कर उबाल कर ले सकते हैं। और इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम जो होती है ना दोस्तों, उसे दूर करता है नारियल का सेवन। गठिया अर्थराइटिस के लिए तो रामबाण नुस्खा है। कॉन्स्टिपेशन, बवासीर को दूर करता है, यूरिन इन्फेक्शन से भी हमें छुटकारा दिलाता है। और साथ ही साथ दोस्तों नारियल खाने से हमारे चेहरे पर झुर्रियां नहीं आती जल्दी, हमारे चेहरे पर पिगमेंटेशन नहीं होता है, हमारी शारीरिक कमजोरी को दूर करता है, हमारे जोड़ों के दर्द से राहत दिलाकर हमें खूबसूरत बनाता है नारियल का सेवन। नारियल का पानी भी पी सकते हैं आजकल तो, परंतु नारियल पानी बहुत महंगा आता है, रोज हम लोग नहीं खरीद पाते हैं। सूखे नारियल की गिरी तो एक बार ले आएंगे तो आठ दिन काम हो जाएगा, पंद्रह दिन काम हो जाएगा आपका। साथ में आप चाहें तो एक गिलास दूध ले सकते हैं। हड्डियों के दर्द, नसों की कमजोरी, जोड़ों की सूजन से आपको राहत दिलाएगा और साथ ही साथ आपके शरीर के लिए, आपकी ब्यूटी के लिए फायदेमंद। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, Shikha's Kitchen चैनल को सब्सक्राइब करें।